हाई फ्रेंट्स, I am कुमार जीत विलकम बग तू ऄूटूब चैनल ZPLASTEAK फ्रेंट्स, आप लोगों के रिक्वेस्ट पे मैंने लाइव आज रिकॉरणिंग आप लोगों को दिखाने वाला हूं बहुत सारे लोगों का कमेंट्स आता है कि इस दर आप live recording मुझे दिखाईए कि live recording कैसे होता है तो आज हम अपने studio में हैं और live recording आपको दिखाने वाले हैं तो पहले जो episode एक, दो, तीन, चार जो episode है वो आप देखेंगे तो ज़्यादा benefit होगा क्योंकि उसमें हर एक चीज कैसे आपको music है वो track पे लेना है आपको tempo कैसे set करना है, track कैसे बनाना है, यह सारी चीजे मैं already बता चुका हूँ इस वीडियो में मैं सिर्फ यह बताऊंगा कि आपकी live recording कैसे होगी तो हमारे साथ हमारे singer जो बहुत सारे market में गाने इनके आये हुए है और अभी एक मा का गाना है, बहुत ही प्यारा गाना है, जो गाना हम आज record करने जा रहे है, तो यह हमारे tiger राजा है, singer tiger राजा, जिनके साथ हम आज बैठे हुँ है अपने studio में, और recording के लिए हम लोग तयार है बताइए दर्शकों से कुछ कहना जा है, आज बहुत ही अच्छा song record होने जा रहा है, मा बापका गाना है, और यह जेट प्लस बोचपुरी पे आएगा, आप लोग धेर सारा प्यारा सिर्वाद दीजे, मेरा बहुत सारा गाना YouTube पे आप देख सकते हैं, और यह गाना बहु बहुत ही दर्दनाक गाना है, तो दर्द से भरा हुआ, आपके आँख में आशू आजाएगा इस गाने को जब final output इसका जबाएगा, हम अभी record करेंगे इस गाने को और आप बने रहिए और इस पे हम दिखाएंगे कि कैसे live recording की जाती है, एक singer जब इस टूडियो में आते है और उनका गाना जब record होता है, तो कैसे record होता है, तो हम screen पर चलेंगे, और screen पर चलकर आपको दिखाएंगे कि live recording कैसे की जाती है, तो चलते है screen पर, आप तो friends जैसा कि आप देख रहे हैं कि अभी recording का यह मैं music अभी set हो चुका है, tempo इस पे beat पे music है, जो music आपको मैं दिखा रहा हूं, यह music है, और music पे set हो चुका है, तो आगे हम चलते हैं, तो जैसा कि आप देख सकते हैं, screen पर मैं ने एक compressor यूज किया है, और एक auto tone लगाया है, हाला कि भशपुरी में ज्यादा auto tone यूज होता है, तो auto tone लगाया है, इसमें singer को reverb नहीं मिल रहा है, तो singer को reverb देना है आपको, तो कोई भी एक reverb उठा लेजिए, जो आप यूज करते हैं, तो reverb आपको देना है, माई पहिरे भाट ले लूगा, माई पहिरे भाट ले लूगा, तोहरा ना देखात बा, मेहरी के खातिर नाया, साड़ी खरी धात बा, माई पहिरे भाट ले लूगा, माई पहिरे भाट ले लूगा, दर वाइस किसे आ ओईूटर इए, इदर सही हा रा रहा है, आपको को ऐसा लग रहा है कान में, कान में अजीभ तरा से आ रहा है, आपको बोली अभी, माई पहिरे फाटा ले लूगा हाँ है ठीक हाँ हम सुने में अच्छा लगी चाहिने है नहीं है ठीक है मारी पहरे फाठल लोगा मारी पहरे फाठल लोगा तो भड़ा नहों देखात बाद में भरी के खाती नहीं साधी खात बाद में भरी के खाती नहीं साधी खात बाद मारी पहरे फाठल लोगा मारी पहरे फाठल लोगा कुहरा नहीं देखात बाद में भरी के खाती नहीं साधी खात बाद में भरी के खाती नहीं साधी खात बाद कि आपका फीलर जो बीच में आ रहा है तो फीलर का ध्यान रखे ना बीट पर आएंगे तो फीलर बीच में है वो बीच में नहीं आ रहा है बीच में फीलर का ध्यान रखना है बीच में जो बज रहा है ना फीलर वो जहां गयप आपका है वहां पर फीलर बजाए तो उसका ध्यान रखना है ठीक है हुँ हुआ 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 है हुआ हुआ हुआा तो हैनों आप देख सकते हैं कि इस तरह से लाइव्रिकॉर्डिंग जो है इस तरह से होती है और आप अल्रेडी मैं बता चुका हूं दूसरे वीडियो में बताया हूं उसका लिंक दे दूंगा जहां पे कौन सा प्लग इंस लगा के आप सिंगर का रिकॉर्ड कर सकते हैं आवाज फाइनल मिक्सिंग मास्टिंग के लिए मैं अलग वीडियो बनाऊंगा इसमें सिर्फ मैं दिखाना चाहा रहा था कि लाइव रिकॉर्डिंग कैसे होता है वो सारी चीजे एक एक पार्ट मैंने अल्रेडी बता रहा हूं एक एक एपिशोट छोटा छोटा टोडा तो आप बन